हमारे साथ बातचीत करने के लिए ओवैसी साहब। ओवैसी जी, आज हिजाब को लेकर कर्नाटक हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया है। उन्होंने कहा है कि हिजाब जो है वो पहनना स्कूल कॉलेज के अंदर अनिवार्य नहीं है।
नहीं, हम हाई कोर्ट के इस फैसले से इसको सही नहीं मानते, इसे डिसएग्री करते हैं रिस्पेक्टफुली, और इसलिए डिसएग्री करते हैं कि संविधान के जो फंडामेंटल राइट्स हैं, freedom of religion, freedom of culture, freedom of conscience, freedom of expression का ये उसको सस्पेंड करता है। और संविधान में जो प्रियम्बल है, liberty of thought, equality, justice, उस सबको नज़रअंदाज कर दिया हाई कोर्ट ने। और तीसरी बात यह है कि एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस का मामला जो है, अगर कोई मुसलमान को भी इजाज़त नहीं है कोई कहे कि नहीं ये हिजाब एसेंशियल नहीं है इस्लाम के लिए, क्योंकि वो पहनने वाली के दर का कॉन्शियस डिसीजन है, जो संविधान का फंडामेंटल राइट है वो और उसके खुदा के दरमियान में। और ये आर्गूमेंट के यूनिफॉर्म, भाई यूनिफॉर्म पहनने से नहीं मालूम होगा कि कौन अमीर बाप की बेटी है, कौन गरीब बाप की है, कौन दलित की बेटी है, कौन अपर कास्ट ठाकुर ब्राह्मण बनिया की है बेटी है, ये नहीं मालूम होता क्या कौन सी दुनिया की बात कर रहे हैं। और आप दूसरे रिलीजन के एसेंशियल रिलीजियस सिंबल्स को अलाउ करेंगे, उस पर रोक टोक नहीं, आप मेरे को मुझे अलाउ अलाउ नहीं करेंगे, तो ये खुद आर्टिकल 15 का वायलेशन है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। और एक बात समझिए कि Karnataka और तेलंगाना ये दोनों प्रदेश ऐसे हैं जहां पर मुसलमान लड़कियां हिंदू लड़कियों के बराबर शिक्षा हासिल कर रही हैं स्कूल्स में, हाई स्कूल में। अब वहीं पर यह काम कर रहे हैं और एक अनफॉर्चुनेट एक सिचुएशन क्रिएट कर दिया आपने कि या हिजाब पहनो या शिक्षा हासिल करो। अरे भाई, हिजाब पहनकर शिक्षा हासिल करना चाहती हैं वो। Karnataka में कई ऐसे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जहां पर एक मुस्लिम लड़की ने हम देखा कि बारह बारह उसने गोल्ड मेडल जीते हैं इंजीनियरिंग कॉलेज में। क्या हिजाब उसको रोका? और आप कौन होते कि एसेंशियल है ही नहीं है? आप कौन होते बोलने वाले कि मॉडर्निटी की निशान क्या है? आपको आप तय करेंगे मैं जिंदगी कैसे गुजारूंगा।
चलिए, इस कोर्ट के डिसीजन के खिलाफ आप क्या करने वाले हैं?
सुप्रीम कोर्ट में अपील होगी, सुप्रीम कोर्ट में अपील होनी चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी साबरीमाला का जो जजमेंट आया उसको सुप्रीम कोर्ट देख रहा है कि एसेंशियल है या नहीं है। तो हम सुप्रीम उम्मीद करते हैं सुप्रीम कोर्ट में तमाम मुद्दों को फिर से रखा जाएगा और वहां से इंसाफ मिले।
ओवैसी साहब, लेकिन आप एक तरफ कह रहे हैं कि कोर्ट के डिसीजन को नहीं मानेंगे, आपने इससे पहले भी 370 के लिए आपने कहा, आपने
देखिए, दे, दे, सुनिए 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 सुनिए, तीन सौ तीन सौ सत्तर कोर्ट ने फैसला नहीं दिया। कोर्ट नहीं नहीं, अरे भाई, अरे संसद, देखिए संसद है वो, कोई किम जोंग का पार्लियामेंट तो नहीं है ना।
आप संसद के अंदर जो पास हुआ
डिसएग्री करने का राइट है हमको, हम डिसएग्री करेंगे। कोई अगर कोई डरता है तो हम क्या करेंगे?
तीन तलाक को भी आपने डिसएग्री किया,
हाँ बिल्कुल, जस्टिस जे एस वर्मा ने क्या, तीन तलाक भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, वो एक्ट जो बनाया गया यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है वो।
लेकिन आपको क्या लगता नहीं है कि इसको लेकर राजनीति हो रही है? राजनीति नहीं होनी चाहिए, स्कूल कॉलेज जो है एजुकेशन के लिए है।
राजनीतिक रा, राजनीति सुनिए, राजनीति कौन कर रहा है? राजनीति बीजेपी कर रही है। उन्होंने सिचुएशन को क्रिएट किया।
फिर उन्होंने सबको वो शाल दिया, फिर कोर्ट में मामला गया। ये तो सब ये तो कर रहे हैं ना। देखिए बीजेपी आरएसएस किसी, सुनिए, अरे सुनिए, बीजेपी आरएसएस किसी एक कल्चर, दूसरे कल्चर को मानती नहीं है, सिर्फ वो एक ही कल्चर की बात करते हैं, उसके डोमिनेशन की बात करते हैं।
बीजेपी आप पे लगा रही है आरोप, आप बीजेपी पे लगाते हैं।
हम भारत के प्लुरलिज्म और डाइवर्सिटी को मानने वाले हैं, जिसमें हर कल्चर को फलने फूलने की इजाज़त है। और मेरा कल्चर ये है कि मैं हिजाब पहन के अपनी बेटी को पढ़ाना चाहूँगा, उसका प्रोटेक्शन होना चाहिए।
अंतिम सवाल है, अगर कोर्ट का डिसीजन यही आता है जो हाई कोर्ट का डिसीजन है कि हिजाब जो है एसेंशियल नहीं है, तो आप उसको मान लेंगे सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को?
अरे आप क्या सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल, अरे आप क्या सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जज हैं क्या आप?
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि मैंने ये ट्रिपल तलाक की आपने नहीं मानी, मैंने इसलिए आपसे
आप अरे अभी आ, आप मेरे भाई, आप लॉर्डशिप हो सकते हैं, हम मान भी लेंगे आपको लॉर्डशिप, मगर कोर्ट के तो लॉर्डशिप नहीं है ना। आप मिलॉर्ड क्यों बोलेंगे?
नहीं, मैं कोर्ट का नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ अगर जजमेंट आ,
अरे अरे आप जजमेंट तो नहीं लिखेंगे ना, आप लिख, आपको आपको वो पता है जो हमको नहीं पता है तो बता दीजिए। अरे आ, अरे आपकी कोई बात हुई क्या बड़े लोगों से?
मैंने तो ट्रिपल तलाक से कहा सर, मैंने ट्रिपल तलाक की बात की सर।
अरे नहीं मालूम हमको।
जी चलिए, ये थे ओवैसी, कैमरामैन संजीव के साथ हिमांशु मिश्रा।